देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवन में ही कह रहे हैं कि एक जोकर का जो कैप है वो एक सर्कुलर कोन के जैसा है, ठीक है। यहाँ पर तुम्हारे पास जो रेडियस गिवन है बेस का, दैट इज सेवन सेंटीमीटर्स, ठीक है। हाइट जो गिवन है बच्चों इसकी, दिस इज ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर्स, ठीक है। तुम्हें इसका एरिया निकालना है कि ऐसे अगर मुझे दस कैप चाहिए तो कितना मेरे पास जो है वो कार्ड शीट लगेगी, ठीक है, क्लियर है। तो देखो बच्चों, कर्व्ड Surface Area के ही निकालना है। यहाँ पर कर्व्ड Surface Area के लिए का फॉर्मूला होता है क्या, पाई आर एल। तो तुम्हें एल निकालना पड़ेगा सबसे पहले। एल क्या होता है, एल का फॉर्मूला पता है, L square is equal to H square plus R square. फॉर्मूले एकदम ध्यान में होने चाहिए, ठीक है। ये देखो फॉर्मूले यहाँ पे भी लिखे हैं, बिल्कुल अपने स्टडी टेबल पे लगा लोगे ना तुम लोग फॉर्मूले की एक शीट बनाकर, तो तुम्हें हर वक्त जब देखोगे तो याद रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से तुम्हारा ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, ठीक है। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर कितना होता है बच्चों, फाइव सेवन सिक्स, ठीक है, और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, ठीक है। ये तुम्हारा टोटल बैठेगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। और सिक्स ट्वेंटी फाइव बच्चों किसका स्क्वायर होता है, जैसे स्क्वायर ऑफ ट्वेंटी फाइव है कि नहीं, twenty five into twenty five six twenty five होता है। तो यहाँ से तुम्हारे पास एल की वैल्यू आ गई, क्लियर, ठीक है। अब तुम इजीली इसका कर्व्ड Surface Area निकाल दोगे, उसको तुम किससे दस से मल्टीप्लाई कर दोगे तो तुम्हारे पास आ जाएगा दस शीट्स का, ठीक है। चलो देखते हैं अब आपको क्या करना है, you have to find out the curved Surface Area. Formula क्या है, पाई आर एल, ठीक है। Twenty two by seven into L क्या है, पच्चीस, है ना। एल है तुम्हारा ट्वेंटी फाइव आया, आर है तुम्हारा सेवन, ठीक है। चलो ऐसे कर लो, बच्चे कहेंगे हमें तो समझ में नहीं आया। एल तुम्हारा सेवन है, ठीक है, सही। सेवन से सेवन चला जाएगा, twenty two into twenty five कितना होता है, five five zero centimetre square, ठीक है। अब तुम्हें ऐसे दस कैप बनाने हैं, ठीक है। तो area of sheet required to make ten such caps, to make ten such caps कितना हो जाएगा बच्चों बताओ, ये हो जाएगा फाइव फाइव जीरो इंटू दस, ये हो जाएगा five five double zero centimetre square, ठीक है। यूनिट का हमेशा ख्याल रखना, क्लियर। अब आ जाओ इस क्वेश्चन के, इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन में, that is question number eight.